नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी e shram card बनवाया हुआ है तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखेगा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ऐसे e shram card धारक हैं जिनको एक एक हज़ार रुपये की किस्तें नहीं मिली है। दोस्तों, अगर आप भी ऐसे e shram card धारक हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इसमें एक महत्वपूर्ण जानकारी बताने जा रहा हूं और जो सरकार द्वारा हाल ही में अपडेट जारी किया गया है, नए अपडेट के बारे में भी मैं आपको जानकारी यहां पर देने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से e shram card के अंतर्गत सभी लाभार्थियों को दूसरी किस्त भी मिलने जा रही है। दोस्तों, नई अपडेट के अनुसार बताया गया है कि जिन e shram card धारकों को पहली किस्त नहीं मिल पाई है दोस्तों, उनको दोनों किस्तें एक साथ सरकार की तरफ से दी जाएगी, यानी कि दो हज़ार रुपये e shram card धारकों को सीधे बैंक खाते में दिए जाएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों उनको कुछ कार्य करना होगा, तभी उनको दो हज़ार रुपये की किस्त एक साथ मिल सकेगी। जो कि सभी आप जानते हैं कि पहली किस्त जनवरी और दिसंबर माह की एक साथ सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी गई थी। वैसे तो पाँच पाँच सौ रुपये महीना देने का वायदा सरकार द्वारा किया गया था, लेकिन एक साथ दो महीने का पैसा जो है एक हज़ार रुपये श्रमिकों के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया गया है। लेकिन काफ़ी ऐसे e shram card धारक हैं जिनके अकाउंट में एक भी रुपया नहीं आया है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी असंगठित क्षेत्र के निवासी हैं उनको ही e shram card का लाभ दिया जाएगा। साथ ही दोस्तों, e shram card को में अगर कोई गलती आपसे हो गई है तो उसमें आपको करेक्शन कराना होगा, क्योंकि काफ़ी गलती e shram card बनवाते वक्त e shram card धारकों ने की हुई है। अब दोस्तों वह गलती क्या है वह भी मैं बताऊंगा और आप किस प्रकार से सुधार सकते हैं उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। अगर आपकी पहली किस्त रुकी हुई है तो दोस्तों आपको दूसरी किस्त के साथ पहली किस्त कैसे मिलेगी वह भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को आप एंड तक वॉच ज़रूर करिएगा। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर बैंक खाते में कुछ श्रमिकों के अकाउंट में एक भी रुपया नहीं आया है, लेकिन सरकार द्वारा श्रमिकों का जो खाता है, जो डेटा है, वह वेरीफाई किया जा रहा है, वेरिफिकेशन डाटा किया जा रहा है। क्योंकि दोस्तों जो वेरिफिकेशन किया जा रहा है वह इसलिए किया जा रहा है क्योंकि सभी व्यक्तियों ने e shram card बनवाया है, चाहे वो असंगठित क्षेत्र से हो या फिर अदर से। यानी कि जो पात्र है उन्होंने भी e shram card बनवा लिया है और जो पात्र नहीं हैं उन्होंने भी e shram card बनवाया हुआ है। इसी वजह से दोस्तों काफ़ी व्यक्तियों का पैसा बैंक अकाउंट में नहीं आ पाया है। तो दोस्तों जैसे सरकार द्वारा डाटा वेरीफाई कर रही है और पात्र व्यक्तियों को पैसा भी ट्रांसफ़र कर रही है। दोस्तों काफ़ी जो e shram card हैं वह फर्जी भी पाए गए हैं, फर्जी भी पकड़े गए हैं, जिनको सरकार की तरफ से रिजेक्ट यानी कि रद्द किया जा रहा है। साथ ही दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि सरकार की तरफ से केवल और केवल जो पैसा दिया जाएगा वह पात्र व्यक्तियों को ही दिया जाएगा, पात्र श्रमिकों को ही पैसा दिया जाएगा। अगर पहली किस्त रुकी हुई है तो सरकार द्वारा दूसरी किस्त के साथ आपको पहली किस्त भी दे दी जाएगी, लेकिन दोस्तों उसके लिए आपको पात्र होना आवश्यक है और अगर आपसे कोई गलती हो चुकी है तो दोस्तों आपको वह गलती भी सुधारनी होगी। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन अपात्र है और कौन पात्र है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सरकार द्वारा e shram card योजना के अंतर्गत केवल असंगठित क्षेत्र में रहने वाले श्रमिकों को ही लाभ दिए जाने का ऐलान किया था। और दोस्तों सरकार ने यह भी साफ तौर पर बताया था कि सब्जी बेचने वाले, फल बेचने वाले, प्रवासी मजदूर, ईंट भट्टे पर कार्य करने वाले, साथ ही दोस्तों मछुआरे, नाई और सड़क निर्माण वाले जो सड़क बनाते हैं, इन व्यक्तियों को भी सरकार की तरफ से सीधा लाभ दिया जाएगा। मनरेगा वर्कर को भी यह लाभ दिया जाएगा और जो ऑटो चलाते हैं, रिक्शा चलाते हैं, उनको भी सरकार की तरफ से सीधा लाभ बैंक खाते में दिया जाएगा, ऐसा सरकार द्वारा ऐलान किया गया है। लेकिन दोस्तों जो पात्र व्यक्ति हैं उनको भी पैसा अब तक नहीं मिला है, क्योंकि काफ़ी कमेंट हमारे पास ऐसे रहते हैं कि सर हमारे पास कोई आय का साधन नहीं है, हम पात्र हैं, असंगठित क्षेत्र में आते हैं, लेकिन तब भी पैसा नहीं आ पाया है। तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप वह भी जानकारी यहाँ पर दे देता हूँ। चलिए दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो भी घर बनाने वाले व्यक्ति होते हैं, जिनको आप दोस्तों राजमिस्त्री बोलते हैं, उनको भी सरकार की तरफ से सीधा लाभ दिया जाएगा। और कोई घर का नौकर है तो वह भी इसका लाभ उठा सकता है। जो कृषि मजदूर है, इनके किसानों के खेतों में मजदूरी करते हैं, वह भी इस योजना के पात्र हैं। दोस्तों इन सभी कार्यों को जो करते हैं वैसे भी इस योजना के पात्र हैं और उन सभी को बैंक खाते में पैसा भी सरकार की तरफ से दिया जाएगा। अब दोस्तों आपको बता दें कि आपको क्या करना होगा जिससे कि दोनों किस्तें आपकी एक साथ आपके बैंक खाते में आ सके। चलिए इसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी दे देते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको केवाईसी करानी होगी। केवाईसी किस प्रकार से करानी होगी, चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। सभी e shram card धारक जिन्होंने अपना e shram card बनवाने में गलती हुई है या फिर गलत जानकारी किसी वजह से दी गई है, तो दोस्तों आपको वह सुधरवानी होगी। और दोस्तों सुधरवानी कहाँ है वह मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आधार कार्ड और आपका पैन कार्ड, बैंक खाता, आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। ये सभी दस्तावेज दोस्तों आपको अपने बैंक में जाकर जमा करना होगा। अपने बैंक खाते की केवाईसी करानी होगी, क्योंकि अगर आप अपने बैंक खाते की केवाईसी नहीं कराते हैं तो आपका जो बैंक अकाउंट है, बैंक खाता है, वह सरकार द्वारा बंद कर दिया जाता है। और दोस्तों बंद खाते में सरकार की तरफ से पैसा नहीं ट्रांसफ़र किया जाएगा, बल्कि अगर आप भी पैसा डलवाते हैं तब भी वह पैसा नहीं आ पाएगा। सबसे पहले आपको अपना बैंक खाता जो है वह चालू कराना होगा, आधार कार्ड, पैन कार्ड आपको लिंक कराने होंगे, तभी आप दोस्तों e shram card का पैसा प्राप्त कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों यह बात मैंने आपको बताई दी है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप e shram card जहाँ पर भी आपने बनवाया है वहाँ पर ही आपको सुधरवाना होगा। यानी कि यदि आपने e shram card बनवा लिया है, कोई गलती हो गई है, पैसा नहीं आया है, तो दोस्तों आपको करना क्या है, परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपने जहाँ पर भी e shram card बनवाया है आपको वहीं पर ही जाना है, उसी शॉप पर जाना है, वहीं से दोस्तों आपका जो e shram card है वह सुधर सकेगा। लेकिन ध्यान रहे, अगर आपके आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, अटैच नहीं है, तो आपका e shram card नहीं बनेगा और आप उसका लाभ भी नहीं उठा पाएंगे। तो आपको दोस्तों सीधा सीएससी केंद्र पर जाना है जहाँ पर भी आपने e shram card बनवाया है, या फिर आप स्वयं ही करना जानते हैं, स्वयं ही करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप सीधा श्रम विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना होगा और वहाँ से आप करेक्शन कर सकते हैं आसानी से। लेकिन आपके पास बस आपका आधार कार्ड और आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है वह मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, तभी आप दोस्तों आसानी से लाभ प्राप्त प्राप्त कर पाएंगे और जो भी आपसे गलती हो गई है वह गलती को आप सुधार पाएंगे। और दोस्तों दूसरी किस्त भी दोस्तों आप आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। अगर आप यह सभी कार्य कर लेते हैं, करेक्शन करा लेते हैं, तो दोस्तों आपकी पहली किस्त नहीं आई है तो पहली किस्त भी आपको दे दी जाएगी, यानी कि दो हज़ार रुपये सीधे सरकार की तरफ से आपको एक साथ ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। चार महीने का पैसा पाँच पाँच सौ रुपये के हिसाब से आपके अकाउंट में सरकार की तरफ से ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और दोस्तों निवेदन यही करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
e shram card को लेकर कोई भी सवाल है, कोई भी आप सवाल करना चाहते हैं तो सीधा कमेंट बॉक्स में जाइएगा और कमेंट कर दीजिएगा। दोस्तों, सभी के सवाल यहाँ पर देखे जाते हैं, पढ़े जाते हैं और उसी हिसाब से आपके सामने जानकारी लेकर उपस्थित हो पाते हैं। तो आप चाहते हैं आपसे मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।